हेलो, Our hobby में आपका स्वागत है। मैं bread के किनारों से cake बना रही हूँ। ये bread ke kinare ले लिए थे और मिक्सी में ग्राइंड कर लिए थे। मैंने डेढ़ ctori किनार ये bread लिया है और आधी ctori Maida ले ली है और आधी ctori ही पिसी हुई चीनी लूँगी। और ये पिसी हुई चीनी भी ले ली है और इसको अब एक मिक्सी के जार में डालकर मिला लूँगी। अब इसमें दूध डालकर इसको ग्राइंड कर लूँगी। दूध हमें कम कम डालना है, एकदम से ज़्यादा दूध नहीं डालना है, क्योंकि एकदम से ज़्यादा डालेंगे तो बैटर ज़्यादा पतला हो जाएगा। लगभग दूध पौना गिलास लग जाएगा। तो इस तरह मैंने कम कम दूध डाला और इसको मिलाकर ग्राइंड किया और ग्राइंड करने के बाद बाउल में निकाल लिया है। और इसमें अब तीन चम्मच घी भी डाल दूँगी और घी एक बाउल में लगाकर उसमें Maida भी लगा लूँगी और ताकि बैटर तैयार होने के बाद उसमें पलट दें। और बाउल भी तैयार कर लिया था और उधर घी भी मिला लिया है बैटर में। और इसमें अब Tutti frutti भी डाल दूँगी, जो अंदर आ जाएंगी वो Tutti frutti डाल दूँगी। और इसको मिलाने के बाद इसके अंदर एक Eno का पाउच भी डाल दूँगी ताकि cake अच्छी तरह से फूल जाए। ना तो इसमें बेकिंग पाउडर डाला है ना ही बेकिंग सोडा डाला है, तो मैं Eno से ही काम चलाऊंगी। तो Eno भी डाल दिया है और इसको अच्छी तरह मिला लूँगी और इतना ही मिलाऊंगी, ज़्यादा नहीं मिलाना है। अगर हम ज़्यादा मिलाएंगे तो इसके जो बबल हैं वो निकल जाएंगे। तो हमें ये जालीदार cake बनाना है तो हमें इतना ही मिलाना है। और जो बाउल तैयार किया था Maida लगाकर और घी लगाकर उसमें पलट दूंगी। तो ये मैंने इस बाउल में पलट लिया और अच्छी तरह सारा बैटर इसमें डाल दूंगी। और ये सारा बैटर डाल दिया है और इसको अच्छी तरह से टेप कर लूँगी। तो ये टेप करने के बाद इसके ऊपर और भी Tutti frutti लगा दूँगी ताकि cake दिखने में भी बहुत सुंदर लगे। तो ये Tutti frutti की वीडियो मैंने बनाई थी, तो उसमें आप देख लेना। ये भी बहुत ही टेस्टी बनी है और सही भी बनी है। और ये मैंने ऊपर से Tutti frutti लगा ली है। और Tutti frutti की वीडियो देखनी है तो मैं डिस्क्रिप्शन में लगा दूँगी। और ये कढ़ाई भी मेरी बिल्कुल गर्म हो गई है और ये ऊपर से ढक दूँगी। और ध्यान रहे कि इसको इस प्रकार ढकना है, इसकी भाप बाहर ना निकले। और 20 मिनट के बाद मैंने एक स्टिक से चेक किया, cake पक गया था, लेकिन मैंने फिर भी पाँच मिनट के लिए और रख दिया और cake बल बिल्कुल ही तैयार हो गया है। अब इसको मैं कढ़ाई में से निकाल लूँगी और ठंडा होने के बाद इसके किनारे छुटा कर मैं प्लेट में निकाल लूँगी। ये बहुत ही टेस्टी बना था और आप भी इसको बना कर देखिए। बचे हुए bread ke kinare से बहुत ही टेस्टी बनता है और ये अच्छी तरह पक गया है। देख, कलर भी अच्छा आया है। और जिस वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर कीजिए। जिसने subscribe नहीं किया वो subscribe कीजिए। लास्ट तक देखने के लिए धन्यवाद।